आज मैं आपको प्रोग्रेमर टूल्स के बारे में बता हूँगा देन वीडियो स्टार्ट करने से पहरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकर में फ़र्दर वीडियो आप तक पहुंचते रहें आते ही परफॉल्स के लिये यह यूश क्ता है । उससे तूल्स करें ना यह डाता यह बनाने का बेसिक मकसद होता है यह आप साफिर बनाते हैं एप्लिकेशन जी बनाते हैं वीडियो हो गई एडिटर्स हो गई साउंट रिकॉर्डर्स हो गई everything यह सारा प्रोग्रामर का ही बेसिक प्रोग्रामर ही बलके इनका बेसिक स्ट्रक्चर है यहां प्रोग्रामर के बाद यह दैन अगर फर्दर फीचेश के साथ सॉप्ट्वेर बर गहरा बनाए जाते हैं तो प्रोग्रामर के बेसिक टूल्स हैं कुछ एडिटर्स इंटर्पेटर डिबगर लिंकर लोडर दैन हम अब इनको वन बाइवन एक्स्पेइन करते हैं कि यह होते क्या हैं एडिटर्स यूज टू राइट अपीस ऑफ और एडिटर्स में हम कोड को राइट करते हैं इस हम इसे स्वोर्स कोड और इसको हुमन्स मशीन लेंगविज देशार्ट करता हैं अब इसको राइडाओट करता हैं इसलिए हम स्वोर्स कोड भी काथा है simple text reader can be used as an editor simple text editor भी इसमें यूज़ का सकते हैं C programs files and end with C extensions next compiler translate high level language into machine language compiler का काम यह होता है कि वो जो high level language है उसको machine language पे convert कर देती है convert high level code to machine readable code यह basically वही बात कर रहा है कि जो language या कोई word जो इनसान code को read कर सकता है वो उसको change कर जाती है machine readable code में अब basically जो language हाम पढ़ते हैं वो computer उसको understand नहीं करता कि computer की अलग language होती है और यह binary form पे depend करता है translate whole program in one go and give complete pictures of programs next interpreter translate that translate high level language into machine language यह इसका भी वही same काम है क्योंकि यह compiler और यह दोनों same ही है इसका भी basically वही काम है कि high level language को machine language में transfer करे देना line by line translate therefore program is going to slow और यह line by line translate करता है does not give complete pictures of the program और यह मुकमल तोर पर कोई भी program को उसकी information नहीं देता बलके one by one one by one आसासा करता चलता चाता है debuggers help to debug the program for example rectify the errors help in tracking the logical errors यह जो कोई से logic errors वगेरा कोई भी होते हैं यह उसको track करता है उसको work करता है linker linker का basically काम होता है कि object code को library के साथ link करवाना this process is card linking इसको हम linking क्याता है convert करता है यह object code to single exalted code में जो काबले हाल code होते है ना object code को यह काबले हाल code में single single करके convert कर देता है loader loader का basically काम होता है कि जो program हम कर रहे हैं उसको memory के साथ memory में बलके load करवा देना उसको हम loading क्याते है है तो देन यह language की history है यह एक मतबा आप चेक का लिजेगा और यह basic इंगे phase है phase one programming create programs in the editors and store in dix यह basically editor है editor एक program को write करता है write करने के बाद उसको डिक्स में store करवा देता है then दूसरा processor प्री प्रोसेसर programs प्रोसेसर दा code कि प्री प्रोसेसर प्री प्रोसेसर उसे कहते हैं जो program को preformed करें और उस पे process करना start कर दें उसके बाद प्रोसे होगा है compiler compiler object code वो सोर्स कोड को object code में change convert करने के बाद उसको डिक्स में store कर देता है link यह linker link the object code with the library और यह जो linker का basically काम होता है object code को link करवा देता है library के साथ उसके बाद लोडर five phase में है loader और यह programs को loading करवाता है in memory में next six phase six phase में CPU CPUs take each instructions and exerted it possible storing index वो जो भी इसको instructions दिये जाते हैं वो इसको pick करता है कामें अमल में लाता है और देन उसको store करता है डिक्स में नेक्स अजी हैंस c programming typically going through six phase जो c programming environment होता है न वो छे चीज़ों पर मुश्टमिल होता है editor प्री प्रोसेसर compile link loader excited इसका पहले हमने structure देखा था यह structure है इसका environment है जो c program पे मुश्टमिल होता है then उन्होंने अगे इसको explain करके पार्स में भी बियान कर दिया गया है अब यह सी सेंपल सी programming यह basic structure है यह एक program का basic structure है first main program in c plus ash e अगर इसमें से आपकी छोटी भी कोई भी mistakes होगी तो then program running नहीं होगा वो error show कर देगा यह एक method है c program basic program बनाने का और आप इसको run भी कर सकते हैं basic program structure रही है तो यह आप को मैंने अपनी वीडियो शेयर की है then further वीडियो के लिए मेरा चैनल को subscribe करें वीडियो